नमस्कार दोस्तों आप सभी दर्ष्टों का विशेश स्वागत है हमारे चैनल पर बहुत ही विशेश जानकारी के साथ मैं यह वीडियो बना रहा हूं आप सभी के लिए इस वीडियो के मात्यम से हम आपको जानकारी देंगे बुद्ध और शुक्र के मिलन की बुद्ध और शुक्र जब मिलते हैं तो कौन सा योग बनता है बुद्ध और शुक्र दो राज योग का निर्मार कर रहे हैं पहला राज योग है लक्ष्मी नारायन योग और दूसरा राज योग है नीच भंग राज योग अब पहले जान लेते हैं बुद्ध और शुक्र किस झीज के कारक है और हमाये जीवन में हमें क्या कुछ देते हैं शुक्र की बात करते हैं, भारती जोदिश में शुक्र को शुक्र ग्रह माना गिया है शुक्र हमें बहुतिक वरासिक सुख देते हैं वेवाहिक सुख देते हैं भोग विलाज देते हैं नाम शौरत देते हैं पैसा देते हैं रूप रंग, फैशन, काम वासना उच्च शिक्षा, उच्च दरजे का जीवन लग्जरी लाइफ स्टाइल देते हैं और नित्यकरागीत संगीत में हमाई रुची को बढ़ाते हैं पती-पत्नी के बीच में जो संबंध होते हैं उनको और प्रेम से भर देते हैं और शुक्र जब भी शुभ होते हैं तो हमें यहाँ सब चीज़ें मिलती हैं या कहें इससे जादा कुछ मिलता है शुक्र हमारे जीवर में हर प्रकार के शुफ़ लेकर आता है हर प्रकार की लग्जरी लेकर आता है सुख लेकर आता है बिना शुक्र के हमें बहुत कुछ नहीं मिल पाता है शुक्र हमें देश-विदेश की यात्राएं कराता है, जितना भी आप समान यूज करते हैं, फिर्ज, टीवी, एलेक्ट्रोनिक्स, बड़ी-बड़ी गाड़ियां, लगजरी गाड़ियां, घर में सजावट का समान, लाइटे, चमक-धमक यह सब शुक्र देते हैं, तो शु बहुत ही इंपोर्टेंट है आज के जीवन में, अब बात कर लेते हैं बुद्ध की, बुद्ध ग्रह में बुद्धी, तर्क, वितर्क करने की समझ, गणित, चतुराई, कॉमर्स में बहुत अच्छा ग्यान देते हैं, यहां बहुत अच्छी तरीके से बुद्ध सिखाते हैं, यह हमाई बुद्धी को बहुत अच्छा तेश करते हैं, बहुत अच्छा बोलने की कला देते हैं, और हमें बहुत अच्छे सफल वैपारी बनाते हैं, क्योंकि वैपार में आपकी जुबार ही सबसे बड़ा हधियार होती है, किसी भी अच्छे वैपार को चलानी के ल स्पीकर हो सकते हैं, आप कोई धर्म के प्रवक्ता हो सकते हैं, यदि बुद्ध आपका अच्छा है तो आपको उच्छ दर्दे के शिक्षा पराप्त होगी, आप गर्णतग के बनेंगे, जोतशी बन सकते हैं, आपकी रूची कॉमर्स और गर्णित के विश्यों में हो सकती ह और आप अच्छे लेखक भी हो सकते हैं, आप अच्छे गीत कार हो सकते हैं, कवी कार हो सकते हैं, या साहित लिखने वाले भी हो सकते हैं, और जब जब बुद्ध और शुकर मिलते हैं, तब बनता है लक्ष्मी नारायन योग, मकर राशी शुकर और बुद्ध का मिलन बना तो सबसे पहले शुरूआत करते हैं कुणली से गोचर कुणली को देख लेते हैं कौन से भाव में या योग बन रहा है गोचर कुणली आपके सामने हैं 10 नमबर की गुणली है और जहांपर नमबर 12 लिखा हुआ है यह तरती भाव पराकरम भाव में बुद्ध और शुक्र बना रहे हैं लक्ष्मी नारायन योग मकर राशी वालों का भाग चमकने वाला है आपके इंदर उस्सा वा जोश होगा आप जो ठान लेंगे वह करके ही दम लेंगे आपका वैवार विनम्र होगा आप सभी से घुले मिलने वाले जातक या जातका होंगे आज आपको आपके द्वारत किये गए शुप फलों का फल राप्त होगा हम जीवन में कुछ ना कुछ अच्छा करते हैं जो हमें याद नहीं रहता है कुछ चीज़े याद होती हैं कुछ चीज़े याद नहीं होती हैं लेकिन हम हमेशा अच्छे कर्म करते रहते हैं तो इन कर्मों का फल हमें मिलने वाला है, लोग की दुआओं का फल हमें मिलने वाला है ब्लेक्सिंग्स का फल हमें इस समय में मिलने वाला है इस समय में यदि आपको कुरोध आता है तो आपको उस पर काबू पाना होगा यहाँ आपकी सबसे बड़ी कमजोरी होगी इस पे आपको विजय हर हाल में फानी होगी तभी आप बेतरीन समय का आनंद उठा पाएंगे यदि विवा हो गया है तो वैवाही जीवर में थोड़ा बहुत तनाव रह सकता है लेकिन यह तनाव अतिशी गिर दूर हो जाएगा बिलकुल भी इरिटेट ना हो और चानी होने वाली हैं इस तरियां उनके ओपर पूरा दिल और जान से उनसे प्यार करेंगी उनसे मितरता करेंगी या उनके लिए वह सब कुछ करेंगी जिसकी आपने इच्छा की होगी लेकिन एक इसका दुष्परणाम यह भी है कि अगर गरस संगती की महिलाएं या बुर पड़ा नुकसान भी कर सकती हैं तो दोस्ती और मितरता करने से पहले अपने सही साथी का चुराओं आवश्यक कर लें वहां पर जांच परताल आवश्यक है आपका नम्र सभाव और आपकी मीठी मानी आपके काम को भी आगे बढ़ाएगी आपकी मितरता को भी आगे आप अपने साहस के बल पर कुछ भी पा सकते हैं आप किसी भी परिस्तिती को काबू में कर सकते हैं और किसी भी शत्रू को काबू में कर सकते हैं आप बिलकुल भी नुकसान नहीं होगा पैसे के पीछे अधिक भागना आपको थोड़ी सी धन की हानी भी करवा सकता है इस सम संबंद वैवाई की जीवन में बहुत ही अच्छा समय बितेगा और आपका अच्छे पलों का आनंद लेने का आउसर प्राप्त होगा आज के दिनों में आपके उपर प्यार का नशाच चाया रहेगा आप प्यार में डूबे रहेंगे हर प्रकार का खुशियां आपके जीवन में आती रहेंगी जीवन साथी का प्रेम मित्रता का प्रेम परिवार का प्रेम या फिर कहें पैसे से मिलने वाला प्रेम सुखों का प्रेम यानि प्रेम और सुख दोनों आपके जीवन में भरपूर रहने वाले हैं और यदि आपको अपने दिल की बात किसी को बोलनी है इस समय में, तो बे हिचक बोल दीजे, और सामने वाला आपकी दिल की बात को सुन कर, आपके दिये गए प्रस्ताव पर खामी भर सकता है, और आप भी लोगों की बात सुनने का प्रयास करें, हमेशा लोगों को इग्णो पार्वारी कल्यकल यदि आप ऐसा करते हैं तो यह आपके लिए हानिकारक होगा और आपकी निंदा भी हो सकती है यदि आपको किसी भी प्रतार का कोई शायरी कश्ट होता है शरीव में कही पर दर्ध होता है पेट में या किसी और अंग में तो आपको तुरन डॉक्टर को दिखाना चाहिए शुगर रोगी है तो भी आपको डॉक्टरी सला वक्त वक्त पर लेती रहनी चाहिए और यदि आपको थोड़ी से भी पीड़ा होती है तो उसको इग्मोर ना करें यहां किसी एक भेंकर रोग की शुरुआत हो सकती है जिसकी जानकारी आपको इस समय पर खो जाएगी और आप उसका दिदान के लिए उपचार शुरू कर सकते हैं तो यहां साई जानकारियां मैंने आपको बताई जो आपके इस समय काल में आपके साथ घड़ित हो सकती है तो समय आप सेगा समादान भी इस समय काल में होने वला है क्योंकि लश्मी नारायन योग का मतलब है लश्मी के साथ में नारायन का होना और जहां पर नारायन है वहां पर लश्मी जी हमेशा के लिए विराजित रहती है तो नारायन की पूजा करिए नारायन को अपने घर में स्थान कर आपके जीवन में परस्तन ताले कराएंगी अब वह उपाये जान लेते हैं जो वाएं हमारे जीवन में शुक्र और ब्द्ध को और मजबूत करेंगे और विश्णू जी को यानि नारान को खरने के लिए हमारी प्रातना को स्विकार करेंगे तो यहां उपाये मैं इसलिए भी आपको बता रहा हूँ हो सकता है कुछ जातक जातकाओं की लगन कुर्ली में शुक्र पीरित हो या परशान हो एसी अवस्ता में शैद आप शुव योग का पूर्ण आनंद ना ले पाएं लेकिन इन उपायों को करने से आपको पूर्ण आनंद की अनुभूती अवश्य होगी तो जान लेते हैं वहाँ कौन-कौन से उपाय हैं जो कि बहुत सठीक भी हैं सरल भी हैं और लातायन भी हैं उपाय नमबर एक आपको शुक्रवार का उवरत रखना चाहिए और शुक्र देव का ध्यान रखना चाहिए उपाय नमबर दो भगवार शुक्रवार की पूजा करने से शुक्र देव परसंद होते हैं और परतेक शुक्रवार शुक्र देव परसंद होते हैं तो इससे भी शुक्र देव और भगवार शुक्र परसंद होते हैं और आपके सभी बनो कामने पूरी होती है और लश्मी ये की किरपा भी आपर बड़ी रहती है गाये का शुद दूद या तो आप दान करें या गाये का शुद देशी की आप दान करें और साथ ही साथ इसका सेवन भी करें गाये का शुद दूद पीने से देशी गाये का शुद दूद पीने से और देशी गाये का देशी घी खान में डाल सकते हैं लेकिन चांदी का छला या चैन डालने से पहले एक बार किसी योगी जोतिशी से परामर्ष अवर्ष ले ले नहीं तो आप बाकी उपाय नहीं संकोच कर सकते हैं अब बुद्ध को मजबूत करने के लिए आपको गणीची की पुजा करनी चाहिए और दूर् बढ़ी आसानी से आपको प्राप्त हो जाएगी चोटी इलाइची का दान करना लाबदाय करहेगा पालक का दान करना आपके लाबदाय करहेगा आप यहां करके बुद्ध और शुक्र दोनों को मजबूत कर लेंगे और ब्रस्पतिवार को यदि आप पीले वस्त्रों का द प्रसंत आएगी तो इधर से आपके बुद्ध भी मजबूत रहेगे शुक्र भी मजबूत रहेगे और भगवान मुष्णों की किरपार से लक्ष्मी आपके घर में हमेशा के लिए विराजित रहेगी तो अमीद करता हूँ आप सभी मकर राशी वाले जातर जातकाओं के कि उनमें यहां समय काल गोल्डन पिरियर्ड होगा हर प्रगार की परसंत और सुख आपको प्राप्त होगा हरी हो नमस्कार